पंडितजी, आता सध्या दिल्लीमध्ये अधिवेशन सुरू आहे आणि या अधिवेशनामध्ये नरेंद्र मोदी यांचा परफॉर्मन्स फारसा नीट होत नाही आहे, पण त्याच बरोबरीने जर आपण पाहिलं तर राहुल गांधी हे अत्यंत आक्रमकपणे या सगळ्या अधिवेशनाला सामोरे जात आहेत. राहुल गांधी यांना भाजपने पप्पू ठरवलं होतं, या पप्पूने नमो को पसीना छुड़ाया है.
आपका सवाल जो है सीधा राहुल गांधी के ऊपर है। राहुल गांधी, मैं बहुत बार आपके मा-, चैनल के माध्यम से भी बोला कि राहुल गांधी इवेंचुअली गांधी है। आप बोलते थे ना अब की बार 400 पार सब बोल रहे हैं, तो हमने क्या बोला कि 300 पार हो गया तो गनीमत समझना। इस पर्टिकुलर बाइट को करोड़ों लोगों ने सराहा और स्मॉल स्टोरी के ऊपर अपने अपने इंस्टा पे और अपनी अपनी स्टोरी पे डाला। ये है इन ग्रहों की रचना और विश्लेषण। 400 पार नहीं 300 पार भी हुआ तो बहुत बड़ी बात है। राहुल गांधी जिसको आप पप्पू बोलते थे, कुछ हफ्तों से जब मैं उनको पार्लियामेंट में, संसद में बोलते हुए देखता हूं तो ये बात नजर आती है कि राहुल गांधी का भाग्य बदल चुका है। राहुल गांधी अब पप्पू नहीं रहा, वो पप्पू बनाने वाला बन गया है। अब, अब आपको अगले कुछ सालों में ऐसा नजर आएगा कि इस पप्पू के सामने तो कई पप्पू खड़े हो गए, ये तो मास्टर बन गया। क्योंकि भाग्य जायते सर्वदा न पुरुषुम न कौशलम। बड़े-बड़े लोगों का पसीना छुटा दिया है पिछले एक हफ्ते में। परसों की इंटरव्यू में मैं उन, जब मैं उनकी संसद में भाषण सुन रहा था तो ये साफ नजर आता है कि जब राहु की महादशा लगती है किस व्यक-, किसी व्यक्ति के ऊपर तो वो रिक्शा चलाने वाला सीएम बन जाता है और मनमोहन सिंह एक अर्थशास्त्री पीएम बन जाता है और बराक ओबामा प्रेसिडेंट बन जाता है। तो यहां पर मैं एक बात विशेष तौर पर आपको समझाना चाहता हूं अपने मित्रों को कि 19/6/1970 नौ बज के तीस मिनट सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली, वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि आदरणीय नरेंद्र मोदी की भी है, वृश्चिक राशि आदरणीय नीतीश कुमार की भी है। उनकी राशि इसलिए वृश्चिक दिखती है हर आदमी को कि उन दोनों के नाम वृश्चिक राशि पर नौ से रखे हुए हैं, मगर इनकी नाम राशि तुला मानी जा सकती है। क्योंकि मैं ग्रहों का विश्लेषण आपको आपके समक्ष रखूंगा।
अब वृश्चिक राशि राहुल गांधी की और कर्क लगन, कितना बढ़िया कॉम्बिनेशन है। और आपको याद होगा कि 12 तुगलक लेन के ऊपर जब हमने वीडियो बनाया था कि भारत, भारतीय जनता पार्टी ने राहुल गांधी को 12 तुगलक लेन से निकालकर जीवन दान दिया है। ये वही राहुल गांधी है जिन्होंने 2004 से लेकर 2014 तक 10 जनपथ पर रहकर देश का संचालन किया नरेंद्र अपने मनमोहन सिंह और उनकी माता के साथ। मगर जैसे ही 12 तुगलक लेन में गए, सब कुछ बिगड़ना शुरू हो गया। और वो तुगलक लेन पर खड़े होकर मैंने एक कार्यक्रम किया था, अगर आपको याद हो, उस 12 के बाद 13 में सरोज पांडे रहती है और 14 में जावड़ेकर साहब रहते हैं। सरोज पांडे ने तो वो छोड़ दिया घर क्योंकि उनकी हेल्थ प्रॉब्लम आ गई। जावड़ेकर का पॉलिटिकल कैरियर कहाँ है? कभी-कभी वास्तु आपको आगे नहीं जाने देता। आपके वास्तु की जो फीलिंग होती है वही आपका, आपके अच्छे ग्रहों को भी बुरा कर देती है। अब बात करते हैं कि अब राहुल गांधी की क्या पोजीशन है। पांच और ग्यारह, पांच नंबर में केतु, ग्यारह नंबर में राहु, राहुल गांधी के बैठा हुआ है। ग्यारह नंबर का राहु मनमोहन सिंह को प्राइम मिनिस्टर बना के छोड़ा उसने, बल्कि वो बोलते रहे मैं नहीं बनूंगा, और हम कार्यक्रमों में बोलते रहे कि मिसेस गांधी कुर्ता खींचकर गद्दी पे बिठा देगी और प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा, क्योंकि ये होती है ग्रहों की चाल और ग्रहों की कठोरता। आपके जीवन में जब नसीब खुलता है तो फिर ऐसा ही होता है। और अब आपने पूछा तो ये बात समझ के लीजिए कि राहु की महादशा राहुल गांधी की, कोचरेकर जी, टाइम महाराष्ट्र के दर्शकों से मेरा अनुरोध है कॉपी पेन लेकर नोट करें इस विषय को। राहु की महादशा उनकी लगी चार छह दो हजार इक्कीस के। चार छह दो हजार इक्कीस के बाद क्या हुआ? तुगलक लेन छोड़ा। तुगलक लेन छोड़ते ही कर्नाटका में थंपिंग मेजोरिटी से जीत हासिल की। उसके बाद हिमाचल में, वो भी हमारी भविष्यवाणी आपने सुनी है, थंपिंग मेजोरिटी से जीत हासिल की, समझे आप। और उसके बाद राहुल गांधी अपने दोनों सीटों के ऊपर जीते, वायनाड में भी जीते और दूसरी एक यूपी में बरेली में खड़े थे, वहां पे भी जीते, और वहां भी थंपिंग मेजोरिटी से जीते। और उनका एक फैमिली फ्रेंड, कांग्रेस का पुराना आदमी किशोरीलाल शर्मा, जिसने स्मृति ईरानी को बुरी तरह पटका, ये होती है ग्रहों की चाल। राहुल गांधी की राहु की महादशा लग गई है। राहु में गुरु 2026 जुलाई तक चल रहा है। गुरु के बाद में राहु में शनि चालू होगा। 27 में अगर राहुल गांधी, 27 में अगर आदरणीय नरेंद्र मोदी स्वेच्छा से, जैसे उन्होंने कहा है कि 75 के बाद हमारी पार्टी में कोई पीएम नहीं रहेगा, अगर 27 में नरेंद्र मोदी अपनी स्वेच्छा से अपनी गद्दी छोड़ देते हैं तो याद रखिए इस विषय को, अप्रैल 2027 के बाद कुछ ऐसे समीकरण बनेंगे, या तो मिड टर्म पोल हो सकते हैं या नायडू और
नीतीश कुमार।
नीतीश कुमार कोई ना कोई वखेड़ा खड़ा कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं देखिए 245 वीक मैंडेट है, ये तो मानते हो आप, तो पत्रकार, इतने बड़े पत्रकार हैं, पूरी दुनिया को का भविष्य बोलते हैं। 245 वीक मैंडेट है, आप किसी की बैसाखियों के ऊपर सरकार चला रहे हो, यहां पे आपको विनम्र होना पड़ेगा। स्पीकर तक विनम्र नहीं है अभी तक, और आपके लोग बार-बार प्रहार कर रहे हैं। और यहां पर एक बात और, मैं इंडी गठबंधन के लोगों के ऑपोजिशन में भारतीय जनता पार्टी को ग्रहों के हिसाब से सलाह देता हूं। देखिए, 10 साल तक sharad pawar ने अपना मुंह नहीं खोला। 10 साल के बाद में उन्होंने जो टिप्पणियां आदरणीय अमित शाह के ऊपर की, वो आपने सुनी होंगी। वो किससे छोटे नेता तो है नहीं, बहुत बड़े नेता है। राष्ट्र के दिग्गज नेताओं में sharad pawar साहब का नाम आता है। अपनी चाणक्य और कौटिल्य नीति से उन्होंने यहां पे 2 मिनट में devendra fadnavis और अजीत दादा पवार के सपनों पे पानी फेर दिया था। तो यहां पर sharad pawar क्यों बोले, याद रखिए, अगर आप sharad pawar को या राहुल गांधी को भारतीय जनता पार्टी किसी तरह का भी नुकसान ईडी हो या सीबीआई का पहुंचाने का प्रयत्न करते हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को यह बात समझ लेनी पड़ेगी कि इनकी ग्रह दशा आज मजबूत चल रही है, तो इनकी ग्रह दशा के मुताबिक आपको कहीं ना कहीं बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। लोग इनके साथ, इंडी गठबंधन के साथ जुड़ते जाएंगे, जो ममता भागती फिर रही हैं वो भी आकर जुड़ जाएंगी। इसलिए मैं राहुल गांधी को आगे आने वाले दिनों में बहुत ही सफल, सक्सेसफुल एंड राहु कौन सा ग्रह है सर? पराक्रम का ग्रह है। राहु एक ऐसा ग्रह है जो मरे हुए आदमी में जान फूंक देता है और वो चक्रवर्ती सम्राट बन जाता है। राहु की महादशा में 2 बार ओपन हार्ट सर्जरी कराने के बाद डॉक्टर मनमोहन सिंह 10 साल तक देश का संचालन करते रहे।
ध्यान रखिए इस विषय को। बराक ओबामा सोए हुए प्राइम मिनिस्टर बन गए। eknath shinde ने स्वप्न लिया था क्या जीवन में कभी कि वो सीएम बनेंगे? सीएम बने। राहु की जो विशेषताएं हैं ये मैं आपके समक्ष रख रहा हूं। तो इसलिए राहुल गांधी की कुंडली को पूरी तरह खंगालते हुए सत्रह पाँच दो हज़ार उनतीस से पहले मैं राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनते हुए देखता हूं।